Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे नॉर्थ इंडिया की फेमस recipe Matthe ke aloo। अब ये मट्ठा क्या है कई लोग नहीं समझ पाएंगे, तो मैं बता देती हूँ। मट्ठा है butter milk या छाछ, उसको हम मट्ठा कहते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाया जाता है। बहुत सिंपल सी recipe है। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम दही को अच्छे से फेंट कर छाछ में कन्वर्ट कर लिया, मतलब इसको छाछ बना लिया है, मट्ठा बना लिया है। इसके बाद में मैंने तीन बड़े साइज़ के आलू लिए हैं जिसको मैंने उबाल कर और छील लिए हैं। तो अब हम एक इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। सबसे पहले हम लेंगे हल्दी, तो ये मैंने ली है आधी छोटी चम्मच हल्दी, और लेंगे मिर्ची, आधी छोटी चम्मच मिर्ची और थोड़ी सी और मिर्ची डालेंगे। अच्छी चटपटी सी सब्जी बनेगी। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, मतलब एक या दो चम्मच, और इसका एक पतला घोल बना लेंगे। ये जो सब्जी है ये बिना टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक के बनाई जाती है, फिर भी इतनी स्वादिष्ट होती है। तो चलिए अब सब्जी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई रख दी है गैस ऑन कर कर, उसमें हम डालेंगे ऑयल। इस सब्जी में ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं जाता है, तो दो टेबल स्पून ही तेल डाला है मैंने। ज़्यादा डालेंगे तो वो फिर बाद में जो मट्ठा है वो भी अपना घी छोड़ेगा, तो बहुत ऑयली हो जाती है। इसके बाद एक छोटी चम्मच भर के जीरा, इसमें सिर्फ जीरे का तड़का लगता है, राई का, हींग का बिल्कुल भी नहीं लगता है। और इसके बाद में जो जीरा तड़क जाएगा तब हम इसमें ये जो घुला हुआ मसाला था वो डाल देंगे। तो ये घोल कर मसाला क्यों डाला है ये भी एक क्वेश्चन है, क्योंकि अगर आप इसमें ऊपर से डाल देंगे तो ये दही की या मट्ठे की जो सब्जी होती है उसमें कच्ची हल्दी की स्मेल आ जाएगी। तो सबसे पहले हम मसाले को घोल कर अच्छे से भूनेंगे। इसको खूब भूनना चाहिए, आप जितना भूनेंगे सब्जी में उतना ही स्वाद चढ़ेगा। और इसमें धनिया, गरम मसाला वगैरह बिल्कुल भी नहीं डलता है। बहुत सिंपल सी सब्जी है पर बहुत टेस्टी है। मसाला अच्छे से भुन गया है, तेल पूरा उसने छोड़ दिया है। अब मैं इसमें आलू डाल देती हूँ। तो आलू को हमें चाकू से काट कर नहीं डालना है, हाथ से मसल के डालना है। कुछ आलू हमें एकदम ही मसल देना है ताकि जो इसकी ग्रेवी बनेगी उसको थोड़ा बेस मिलेगा। तो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दिया करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अब हम इसको चला देंगे, हल्का सा चलाना है ताकि ये मसाले में आलू मिल जाए। और गैस करेंगे बंद। थोड़ा सा हम पानी डालेंगे ताकि ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। हल्का सा पानी डालेंगे और इसके बाद में हम इसमें मट्ठा डाल देंगे।
तो दही थोड़ा खट्टा होना चाहिए, सब्ज़ी थोड़ी खट्टी अच्छी लगती है, या मट्ठा आपका खट्टा होना चाहिए। आजकल तो मट्ठे के पैकेट्स भी मार्केट में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो वहाँ से मट्ठे के पैकेट ख़रीद सकते हैं। अभी आपका कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा कि जो मट्ठा है वो क्या है, इंग्लिश में butter milk या उसको छाछ बोलते हैं। तो मैंने थोड़ा सा पानी भी डाला था, जितना मुझे रसा रखना है उस हिसाब से। और अब मैंने गैस को जला दिया है और इसके बाद इसको कंटिन्यू चलाते रहना है, क्योंकि मट्ठा भी फट जाता है। जैसे दही फट जाता है वैसे मट्ठा भी फट जाता है, तो दही ना। इसके बाद में इसको जब तक हमें चलाना है कंटिन्यू, तब तक इसमें उबाल ना आ जाए। एक बार ये उबाल आ गया तो सब्ज़ी एकदम सेफ़ हो जाती है ये। फिर अब इसमें नमक डाल देंगे। नमक पहले नहीं डालना, छाछ जो है वो फट जाएगी। अब इसको कंटिन्यू चलाएंगे और हम इसे छः से सात मिनट तक उबालेंगे। जब तक ये अच्छे से उबल ना जाए तब तक हमें इसे बिल्कुल भी बंद नहीं करना है। अभी देखिए इसका कलर थोड़ा ऐसा दिख रहा है ना, थोड़ी देर में एकदम चटकीली सब्जी हो जाएगी। पूरा जो इसका लाल लाल कलर है मिर्ची का ऊपर आ जाएगा। देखिए आया ना। देखिए इसको सब्जी की क्वांटिटी भी कम हो गई, थोड़ी गाढ़ी भी हो गई छः सात मिनट उबल उबल के। तो ये सब्जी बनकर एकदम तैयार हो गई है। गैस करेंगे बंद और अब हम इसे निकाल लेंगे। तो कुछ बातों का ध्यान रखना है, जब हम मट्ठा डालेंगे तब गैस को हमें बंद कर देना है और जब वो उबलेगा, मतलब उसके बाद में हमको वो डालने के बाद चला देना है और जब वो उबलेगा तभी फिर हमको नमक डालना है। तो पास्ते देख लीजिए। इसको आप रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल के साथ खा सकते हैं, पर सबसे अच्छी सब्जी ये लगती है पूड़ी के साथ। अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई recipe के साथ। Thank you so much.